ये है Redmi Note 12 Pro। Redmi series का ये जो फोन है सबसे अच्छा बिकने वाला फोन रहने वाला है। ऐसे भी इसको यूज करते हुए लगभग सात दिनों से ज्यादा हो चुका है। फोन तो प्राइस पॉइंट के हिसाब से अच्छा है, लेकिन इसके अंदर ढेर सारी आपको कमियां देखने को मिल जाएगा। चलिए दोस्तों, मैं आपको बहुत ही आसान तरीके से समझाता हूँ Redmi Note 12 Pro को परचेस करना चाहिए कि नहीं। तो रिव्यू शुरुआत करता हूँ इस फोन की डिस्प्ले से, जो चीज मुझे सबसे अच्छा लगा है इस फोन में। ऐसे भी इसका जो डिस्प्ले का साइज रहने वाला है 6.67 inch full HD plus AMOLED panel के साथ आता है। 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट रहने वाला है, जो बहुत ही फास्ट भी है। जब मैं स्क्रॉल करता हूँ मुझे जिटर वगैरह नहीं देखने को मिलता है। ब्राइटनेस बहुत ही अच्छा रहने वाला है। इंडोर या आउटडोर में जब आप यूज करोगे ब्राइटनेस का कमी आपको नहीं मिलेगा। Widevine L one certification, H D R ten plus और डॉल्बी विजन का सपोर्ट भी देखने को मिल जाएगा। जब इस फोन में मैं मूवी देखता हूँ या कुछ भी वीडियो देखता हूँ, जो कलर कॉन्ट्रास्ट आता है मुझे बहुत ही अच्छा लगता है। ऐसे में मैं ज्यादा मूवी या वीडियो देखता हूँ तो मेरे लिए जो फोन है परफेक्ट डिस्प्ले ऑफर कर रहा है। लेकिन आप तो गेमर हो, क्या ये फोन अच्छा गेमिंग फोन रहने वाला है? ऐसे भी जो फोन आता है मीडियाटेक डायमेंसिटी की तरफ से 1080 चिपसेट के साथ, जो कि ऑक्टा कोर चिपसेट है, 6 नैनोमीटर पर बना हुआ है। इसका जो क्लॉक स्पीड रन करता है 2.6 गीगाहर्ट्ज में। इसका अंतुतु स्कोर आप यहाँ पर देख सकते हो, बहुत ही अच्छा स्कोर के साथ आ रहा है। सीपीयू थ्रॉटलिंग आप यहाँ पर देख लीजिए, यहाँ पर कुछ भी प्रॉब्लम आपको नहीं मिलेगा। लेकिन जब आप गेम खेलोगे तब आपको थोड़ी सी प्रॉब्लम मिलेगा इस फोन में। चलिए उस प्रॉब्लम के बारे में बात करता हूँ। अगर आप बीजीएमआई गेम या पबजी मोबाइल जैसा गेम खेलते हो तो इस फोन में आप 60 एफपीएस में आराम से खेल सकते हो। जायरो स्मूथ रहने वाला है, जायरो में आपको कुछ भी प्रॉब्लम नहीं मिलेगा। लेकिन भाई जब आप स्क्रीन रिकॉर्ड करके गेम प्ले करोगे तो थोड़े देर के बाद इसका एफपीएस जो है डाउन हो जाता है। अगर आप विदाउट स्क्रीन रिकॉर्ड में गेम खेलोगे तो 60 एफपीएस मिलेगा, लेकिन स्क्रीन रिकॉर्डिंग को ऑन करने के बाद थोड़ी देर के बाद इसका एफपीएस डाउन होता है, आपको पता चल जाएगा बहुत ही आराम से। ऐसे भी ठंडी का टाइम है तो फोन जो है इतना ज्यादा गर्म नहीं होता है। जब ऐप ओपनिंग करता हूँ, ऐप ओपनिंग बहुत ही फास्ट मिलता है और स्क्रॉलिंग में मुझे जिटर वगैरह नहीं देखने को मिलता है। मेरे पास है इसका base variant six G B one twenty eight G वाला वेरिएंट, जो आता है L P D D R four X RAM के साथ और U F S two point two का स्टोरेज टाइप रहने वाला है। ऑब्वियसली इसमें वर्चुअल रैम का फीचर्स देखने को मिल जाएगा। इसका जो रैम मैनेजमेंट टू गुड रहने वाला है। इस फोन के साथ वन प्लस नॉर्ड टू टी का स्पीड टेस्ट किया था तो रैम मैनेजमेंट में विनर था रेडमी। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन पर मिल जाएगा। ओवरऑल यार अगर आप स्क्रीन को रिकॉर्ड करके गेम नहीं खेलते हो तो आपके लिए जो फोन है परफेक्ट गेमिंग फोन रहने वाला है। अगर आप फोन को हेवी में यूज करते हो जो फोन है परफॉर्मेंस के लिए आपको निराश नहीं करेगा। चलिए दोस्तों, आप मैं बात करता हूँ इस फोन की कैमरा के बारे में। ऐसे भी फोन जिस प्राइस में आता है उस प्राइस में कैमरा किलर फोन तो रहने वाला है। इसका जो प्राइमरी सेंसर है 50 मेगापिक्सल, 8 मेगापिक्सल अल्ट्रावाइड और 2 मेगापिक्सल रहने वाला है। इसकी प्राइमरी सेंसर में OIS रहने वाला है। इस फोन से आप 4K में वीडियो को रिकॉर्ड कर सकते हो। यहाँ पर आप वीडियो सैंपल देख लीजिए, फुल एच डी 60 एफपीएस में रिकॉर्ड हुआ है। स्टेबिलाईजेशन इस फोन में लाजवाब रहने वाला है। लाइटिंग पोजीशन को बहुत ही अच्छी तरीके से मैनेज कर लेता है, लेकिन यहाँ पर एक छोटी सी दिक्कत रहने वाला है।
जब इस फोन से वीडियो रिकॉर्ड करने जाओगे यहाँ पर ऑटो फोकस में आपको थोड़ी सी दिक्कत देखने को मिल जाएगा। अभी तक दोस्तों ये जो प्रॉब्लम है फिक्स नहीं हुआ है। फोटो खींचने के टाइम ये जो प्रॉब्लम है आपको तंग कर देगा। तो आप यहाँ पर देख सकते हो ऑटो फोकस यहाँ पर कितना स्लो रहने वाला है। इसकी कैमरा से आप बढ़िया बढ़िया फोटो खींच सकते हो जिसका कलर कंट्रास्ट डिटेलिंग जबरदस्त रहने वाला है। बैक कैमरा में डायनेमिक रेंज जो है वो बहुत ही अच्छी तरीके से मैनेज करता है। इसमें रहने वाला है 16 मेगापिक्सल सेल्फी कैमरा, जिसमें आप फुल एचडी में वीडियो को रिकॉर्ड कर सकते हो। वीडियो सैंपल आप यहाँ पर देख सकते हो। वीडियो में आपको स्टेबलाइजेशन ना के बराबर देखने को मिल जाएगा और यहाँ पर वीडियो में डायनामिक रेंज इतना अच्छी तरीके से रेडमी जो है मैनेज नहीं करता है। कुछ फोटो सैंपल आप यहाँ पर देख लीजिए। 16 मेगापिक्सल के हिसाब से फेस के ऊपर आप यहाँ पर देखिए डिटेलिंग इतना कुछ खास नहीं आ रहा है और स्किन टोन का कलर को भी इतने अच्छी तरीके से मैनेज नहीं करता है। और इसकी प्रोटेक्ट मोड की तरफ देखा जाए बैकग्राउंड को बहुत ही अच्छे तरीके से ब्लर कर लेता है और एज डिटेक्शन आपको बहुत ही अच्छा देखने को मिल जाएगा। अगर आपको ऐसे रेड कलर स्किन टोन पसंद आता है तो आपके लिए जो फोन परफेक्ट कैमरा प्रेजेंट कर रहा है। कुछ नाइट का फोटो सैंपल आप यहाँ पर देख सकते हो। फोटो जो है यहाँ पर बढ़िया आता है नाइट में। ओवरऑल इसका रियर कैमरा और सेल्फी कैमरा प्राइस पॉइंट के हिसाब से ओके ओके रहने वाला है। चलिए दोस्तों अब मैं बात करता हूँ इस फोन की डिजाइन के बारे में। फोन देखने में तो काफी खूबसूरत है, अलग अलग कलर वेरिएंट में फोन आपको मिल जाएगा। मेरे पास है इसका ब्लू कलर। जब इस फोन को मैंने हाथों में लिया मुझे लग रहा है ये जो फोन है थोड़ी सी भारी होने वाला है। ऐसे भी इसका जो फ्रेम है फ्लैट एजेस के साथ आता है, जो बना है पॉलीकार्बोनेट का। पीछे की तरफ ग्लास बैक देखने को मिल जाएगा। इसके वजह से यहाँ पर क्रैशेस तो नहीं आता है, लेकिन फिंगरप्रिंट का जो निशान है बहुत ही जल्दी चला आता है, जो देखने में बहुत ही गंदा लगता है। ऐसे भी इसमें रहने वाला है साइड माउंट फिंगरप्रिंट सेंसर। अगर ये पर इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर रहता तो प्राइस पॉइंट के हिसाब से जो फोन है बढ़िया होता। साइड माउंट फिंगरप्रिंट सेंसर जो है फास्ट रहने वाला है, टैप करो तुरंत ओपन हो रहा है। सेंटर पंच होल रहने वाला है डिस्प्ले में, डिस्प्ले का बेजल और नीचे जो चेन बहुत ही छोटा रखा है, फ्लैट डिस्प्ले के साथ फोन आता है। अब मैं बात करना चाहूंगा इस फोन की अदर स्पेसिफिकेशन के बारे में। हाल फिलहाल में जो फोन है एंड्रॉइड 12 में रन हो रहा है। ऑब्वियसली इसमें एंड्रॉइड 13 का अपडेट मिल जाएगा और इसमें रहने वाला है MIUI 13। इसमें ढेर सारी प्री इंस्टॉल ऐप रहने वाला है जिसको आपको मैनुअली अनइंस्टॉल करना होगा। ऐसे भी थोड़ी बहुत आपको बग्स देखने को मिल जाएगा इस फोन में। इसमें आप एसडी कार्ड को यूज नहीं कर सकते हो, लेकिन इसमें 3.5 mm ऑडियो जैक रहने वाला है। इस फोन में आईआर ब्लास्टर है। इस फोन को आप एज ए रिमोट की तरह यूज कर सकते हो। डुअल माइक के साथ आता है, नॉइस को बहुत ही अच्छी तरीके से मैनेज कर लेता है, लेकिन इसमें रहने वाला है गूगल डायलर। कॉल रिकॉर्डिंग में आपको थोड़ी सी दिक्कत देगा फोन, लेकिन इसका सार लेवल जो है विद इन लिमिट रहने वाला है। हैप्टिक फीडबैक इस फोन में टू गुड देखने को मिलता है। ये चीज मुझे बहुत ही अच्छा लगा है। जो फोन है IP53 rating के साथ आता है और इसमें डुअल स्टीरियो स्पीकर रहने वाला है। डुअल स्टीरियो स्पीकर का जो क्वालिटी है वो जबरदस्त है, क्योंकि साउंड क्वालिटी के मामले में जो फोन है आपको निराश नहीं करेगा। हाँ, मुझे पता है आप लोग जानना चाहते हो इसका बैटरी बैकअप कैसा है। चलिए दोस्तों इसका बैटरी बैकअप के बारे में डिटेल में बताता हूँ। फोन आता है 5000 mAh बैटरी के साथ, इनबॉक्स आता है 67 वाट की एडाप्टर के साथ। फोन फुल चार्ज होने के लिए 40 मिनट के आसपास में टाइम लेता है और चार्जिंग के टाइम में जो फोन है ओवरहीट नहीं होता है। और इसमें बैटरी बैकअप मुझे तो लग रहा है ठीक ठाक रहने वाला है, सेवन आवर्स प्लस का यहाँ पर बैटरी बैकअप मिल जाता है। अगर आप फोन को हेवी यूज करते हो तो बैटरी बैकअप के मामले में जो फोन है आपको निराश नहीं करेगा। चलिए दोस्तों आप बात करते हैं इस फोन को परचेस करना चाहिए कि नहीं।
देखो भाई, अगर आपके पास आईसीआईसीआई बैंक का क्रेडिट कार्ड है तो आपके लिए बहुत ही बड़ा डील रहने वाला है। अगर आपके पास एक क्रेडिट कार्ड नहीं है तो भाई आपको तो लग जाएगा, क्योंकि इसका बेस वेरिएंट का जो प्राइस रहने वाला है ट्वेंटी फाइव थाउजेंड रुपीज। मुझे लग रहा है कुछ ज्यादा हो गया है इसका प्राइस। अगर आप मेरी तरह ट्वेंटी टू थाउजेंड रुपीज में परचेस करते हो, ये जो फोन है आपके लिए परफेक्ट रहने वाला है, क्योंकि इस फोन के अंदर दो तीन चीज कमियां आपको थोड़ी सी देखने को मिल जाएगा जिसको आप कॉम्प्रोमाइज कर सकते हो, जैसे side mount fingerprint sensor, camera में ऑटो फोकस में थोड़ी सी दिक्कत, अगर आप स्क्रीन रिकॉर्ड करके गेम खेलते हो तो आपको थोड़ी सी प्रॉब्लम मिलेगा। ये छोड़कर देखा जाए जो फोन है प्राइस पॉइंट के हिसाब से परफेक्ट रहने वाला है। हाँ, मैं बात कर रहा हूँ ट्वेंटी टू थाउजेंड रुपीज के हिसाब से। तो मैं तो लास्ट में यही कहना चाहूंगा, अगर आपके पास आईसीआईसीआई बैंक का क्रेडिट कार्ड है तो आप इस फोन को परचेस कर सकते हो। अगर आपके पास नहीं है तो आप इस प्राइस रेंज में दूसरा कोई फोन की तरफ देख सकते हो। ऐसे भी आपको कैसा लगा है Redmi Note 12 Pro, आप मुझे कमेंट में जरूर बता सकते हो, क्योंकि सबका ओपिनियन अलग-अलग होता है। मुझे पूरी उम्मीद है वीडियो आपको पसंद आया होगा, आपका डाउट मैंने क्लियर कर दिया। अगर आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगा है तो आप एक लाइक कर सकते हो मुझे मोटिवेट करने के लिए। अगर आप जानना चाहते हो Realme 10 के अंदर क्या-क्या कमियां रहने वाला है तो आप इस वीडियो को जरूर देख लीजिए।